नमस्कार दोस्तों, study with Pawan pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज चर्चा की जाएगी कक्षा दस इतिहास का जो पहला पाठ है, यूरोप में साम्राज्यवाद का उदय, यूरोपमेंराष्ट्रवादकाउदय, इसके विषय में हम चर्चा कर रहे थे। तीन भागों में हम चर्चा कर चुके थे। आने वाले समय में हम इसके अभ्यास प्रश्नों पर, पर चर्चा करेंगे और आज हम इसके अंतिम भाग पर चर्चा कर रहे हैं, जिसमें इटली और जर्मनी का एकीकरण के विषय में हम जानेंगे जानेंगे कि किस प्रकार से जर्मनी और इटली जैसे देशों का निर्माण हुआ, इनका एकीकरण हुआ। जैसे कि आप लोग पहले जानते हैं, फ्रांस की क्रांति हुई थी, नेपोलियन संहिता उसके बाद लाई गई, वियना कांग्रेस की स्थापना हुई थी। जब नेपोलियन का पतन हो गया था, उसके बाद आप लोगों ने देखा था 1830 से अठारह के बीच विभिन्न आंदोलन हुए थे निरंकुश वादियों के विपरीत में या नहीं उनके प्रतिकार में आपके आंदोलन किए थे उदारवादी नेताओं ने और उनके संगठन ने। आइए चर्चा शुरू करते हैं। जर्मनी और इटली का निर्माण कैसे हुआ? जर्मनी क्या सेना राष्ट्र का निर्माण हो सकता है या राष्ट्र का निर्माता हो सकती है? क्या कोई सेना राष्ट्र निर्माता हो सकती है? आगे चर्चा करते हैं। अठारह सौ अड़तालीस के बाद यूरोप में राष्ट्रवाद का जनतंत्र और क्रांति से अलगाव होने लगा था। आप देखें अठारह सौ अड़तालीस के बाद राष्ट्रवाद का जनतंत्र और क्रांति से अलगाव होने लगा था। जो यूरोप था वहाँ पर राष्ट्रवाद का जनतंत्र से और क्रांति से क्या होने लग गया था, अलग होने लग गए थे। राज्य की सत्ता बढ़ाने और पूरे यूरोप पर राजनीतिक प्रभुत्व हासिल करने के लिए रूढ़िवादियों ने अक्सर राष्ट्रवादी भावनाओं का इस्तेमाल किया। जो रूढ़िवादी थे, जो निरंकुशवादी शासक थे, उन्होंने भी राष्ट्रीय भावनाओं को समझकर, राष्ट्रीय भावनाओं को जानते हुए उन्हीं भावनाओं का इस्तेमाल किया। इसे उस प्रक्रिया में देखा जा सकता है जिससे जर्मनी और इटली एकीकृत होकर राष्ट्र राज्य बने। जैसा आपने देखा कि राष्ट्रवादी भावनाएँ मध्यवर्गीय जर्मन लोगों से काफ़ी व्याप्त थी। मध्यवर्ती जो जर्मन लोग थे, राष्ट्रवादी भावनाएँ इनमें काफ़ी थी और उन्होंने अठारह सौ अड़तालीस में जर्मन महासंघ के विभिन्न इलाकों को जोड़कर एक निर्वाचित संसद द्वारा शासित राष्ट्र राज्य बनाने का प्रयास किया था। जब अठारह सौ अड़तालीस में क्रांति हुई थी, उन्होंने जो निर्वाचित संसद थी उसमें अनेक क्षेत्रों को जोड़ा, मगर राष्ट्र निर्माण की यह उदारवादी पहल राजशाही फौज की ताकत ने फौज की ताकत ने मिलकर दबा दिया। जो ये उदारवादी ताकत थी, राजशाही या नहीं राजाओं और उनकी फौज ने इसको दबा दिया। उनका प्रसा के बड़े भूस्वामियों ने भी क्या किया, समर्थन किया। जो राजा थे उनका समर्थन बड़े भूस्वामी ने किया। उसके पश्चात प्रसा ने राष्ट्रीयकरण के आंदोलन का नेतृत्व संभाल लिया। उनका प्रमुख मंत्री ऑटो वॉन बिस्मार्क इस प्रक्रिया का जनक था। प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्रसा जर्मनी का एकीकरण किसने किया? प्रसा या जर्मनी का एकीकरण ऑटो वॉन बिस्मार्क ने किया या प्रसा का एकीकरण का जनक किसे कहा जाता है? प्रसा का एकीकरण का जनक ऑटो वॉन बिस्मार्क कहा जाता है, जिसे प्रसा की सेना और नौकरशाही की मदद ली। सात वर्ष के दौरान ऑस्ट्रेलिया, डेनमार्क, फ्रांस से तीन युद्धों में प्रसा की जीत हुई। एकीकरण की प्रक्रिया पूरी हुई। जनवरी अठारह सौ इकहत्तर में वर्साय में हुए एक सम्मेलन में प्रसा के राजा विलियम प्रथम को जर्मनी का सम्राट घोषित किया गया। प्रश्न पूछा जा सकता है, अठारह सौ इकहत्तर में वर्साय में हुए एक समारोह में प्रसा का राजा किसे घोषित किया गया? प्रसा का राजा अठारह सौ इकहत्तर में वर्साय में राजा विलियम प्रथम को जर्मनी का राजा घोषित किया गया। अठारह जनवरी अठारह सौ इकहत्तर की सुबह बेहद ठंडी थी भाई। अठारह जनवरी अठारह सौ इकहत्तर की सुबह बहुत ठंडी थी। जर्मन राज्यों के राजकुमारों, सेना के प्रतिनिधियों के प्रमुख मंत्री ऑटो वॉन बिस्मार्क समेत प्रसा के महत्वपूर्ण मंत्रियों की एक बैठक वर्साय के महल में बेहद ठंडे शीश महल hall of simmers mirrors hall of mirrors में हुई। सभा में प्रसा के काइजर विलियम प्रथम के नेतृत्व में नए जर्मन साम्राज्य की घोषणा हुई। जो सभा हुई 18 जनवरी अठारह सौ इकहत्तर को, यहाँ पर जो जर्मन साम्राज्य था, जर्मन साम्राज्य की घोषणा विलियम प्रथम के नेतृत्व में हुई थी। प्रश्न पूछा जा सकता है कि 18 जनवरी अठारह सौ इकहत्तर को जो वर्साय में बैठक हुई उसमें या नहीं हाल ऑफ मिरर्स में जो बैठक हुई उसमें जर्मन का नेतृत्व या जर्मनी का नेतृत्व किसे दिया गया? जर्मनी का नेतृत्व उसे काल काइजर विलियम प्रथम को दिया गया। उसके साथ साथ प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है, hall of mirrors, hall of mirrors में बैठक कब हुई? हाल ऑफ मिरर्स में बैठक अठारह जनवरी अठारह सौ इकहत्तर की सुबह को हुई। जर्मनी में राष्ट्र निर्माण प्रक्रिया ने प्रसा राज्य की शक्ति के प्रभुत्व को दर्शाता था। नए राज्य के ने जर्मनी की मुद्रा, बैंकिंग और कानूनी तथा न्यायिक व्यवस्थाओं के आधुनिकीकरण पर काफ़ी ज़ोर दिया और प्रसा द्वारा उठाए गए कदम और उसकी कार्रवाई बाकी जर्मनी के लिए अक्सर एक मॉडल बना। जो जर्मनी में राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया हुई, प्रसा राज्य की शक्ति के प्रभुत्व को दर्शाता है। नए राज्य ने जर्मनी की मुद्रा है, बैंकिंग है, कानून है, न्यायिक व्यवस्था है या नहीं, जो आधुनिकीकरण है, सब उसके द्वारा कदम उठाए गए और कार्रवाई की गई। और जर्मनी के लिए यह एक क्या बन गया, मॉडल बन गया कि किस तरीके से देश एक हो सकता है। प्रसा से उन्होंने देखा। यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप लोग जो चित्र यहाँ पर दिया गया है कि अंतांत वान वार्नर की कृति वर्साय के हॉल ऑफ मिरर्स में जर्मन साम्राज्य की घोषणा, जो आप लोगों ने देखा अठारह जनवरी अठारह सौ इकहत्तर को जो बैठक हुई थी वह यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आप लोग देख पा रहे होंगे चित्र के बीच में काइजर और प्रसाई सेना के मुख्य कमांडर जनरल वान रून खड़े हैं और उसके पास में बिस्मार्क इस विशाल कृति में हैं। आप देख रहे हैं बिस्मार्क और जनरल वान रून वान रून है, उसके पास में बिस्मार्क हैं। इस विशाल कृति दो दशमलव सात मीटर गुणा दो दशमलव सात मीटर को चित्रकार ने अठारह सौ पिचासी में बिस्मार्क के सत्तरवें जन्मदिन पर उन्हें भेंट किया था। आप देख सकते हैं सत्तरवें जन्म दिवस पर बिस्मार्क को ये चित्र भेंट किया गया था चित्रकार के द्वारा। उसके बाद इटली के विषय में देखें, यहाँ पर इटली, यहाँ पर देखें जर्मनी की तरह इटली भी राजतांत्रिक विखंडन का एक लंबा इतिहास था। इटली अनेक वंशानुगत राज्यों तथा बहुराष्ट्रीय हैब्सबर्ग साम्राज्य में बिखरा हुआ था। आप देख पा रहे होंगे जिस तरीके से जर्मनी बिखरा हुआ था उसी तरीके से यहाँ पर इटली भी बिखरा हुआ था। उन्नीसवीं सदी के मध्य तक इटली सात राज्यों में बटा हुआ था, जिसमें से केवल एक सार्डिनिया पीडमांट में एक इटालवी राजघराने का शासन था। उत्तरी भाग ऑस्ट्रेलियाई हैब्सबर्ग के अधीन था। मध्य इलाकों पर पोप का शासन था और दक्षिणी क्षेत्र में इस स्पेन के बुर्बो राजाओं के अधीन था। इटालवी भाषा भी साझा रूप से हासिल नहीं किया गया था और अभी तक उसके विविध क्षेत्रीय और स्थानीय रूप मौजूद थे। 1830 के दशक में जोसेफ मेत्सिनी ने एकीकृत इतालवी गणराज्य के लिए एक सुविचारित कार्यक्रम प्रस्तुत करने की कोशिश की थी। उसने अपने उद्देश्यों के प्रसार के लिए यंग इटली नामक एक गुप्त संगठन बनाया। प्रश्न पूछा जा सकता है, कल भी ये आया था कि यंग इटली नामक गुप्त संगठन किसने बनाया? ज्यूसेपे मेत्सिनी ने यंग इटली नामक संगठन बनाया। या यंग इटली की स्थापना कब की गई? यंग इटली संगठन की स्थापना 1830 में की गई। गुप्त संगठन था यह। 1831 से अठारह में क्रांतिकारी विद्रोहों की असफलता से युद्ध के ज़रिए इतालवी राज्यों को जोड़ने की ज़िम्मेदारी सार्डिनिया पीडमांट के शासक विक्टर इमैनुअल द्वितीय को दी गई। अठारह सौ अड़तालीस अठारह सौ इकतीस से अठारह सौ अड़तालीस तक जो ये इतालवी राज्य थे, इटली के राज्य थे, सार्डिनिया के पीडमांट के शासक विक्टर इमैनुअल द्वितीय को ये दिया गया कि वो इटली को एक भाग में जोड़े। इस क्षेत्र के शासक अभिभाज्य अभिजात वर्ग की नज़रों में एकीकृत इटली उसके लिए आर्थिक विकास और राजनीतिक प्रभुत्व की संभावना उत्पन्न करता था। मंत्री प्रमुख काबूर, जिसने इटली के प्रदेशों को एकीकृत करने वाले आंदोलनों का नेतृत्व किया, न तो एक क्रांतिकारी था और न ही जनतंत्र में विश्वास रखने वाला। इतालवी अभिजात वर्ग के तमाम अमीर और शिक्षित सदस्यों की तरह वह इतालवी भाषा से कहीं बेहतर फ्रेंच बोलता था। जो यहाँ पर इटली के अभिजात वर्ग थे, मतलब धनी लोग थे, अमीर थे, शिक्षित सदस्य थे, वो इतालवी भाषा से ज़्यादा, मतलब इटली की जो अपनी भाषा थी उससे ज़्यादा वो फ्रेंच बोला करते थे। फ्रांस से सार्डिनिया पीडमांट की एक चतुर कूटनीतिक संधि हुई थी, जिसके पीछे काबूर का हाथ था। उसने क्या किया, सार्डिनिया पीडमांट अठारह सौ उनसठ में ऑस्ट्रेलिया बलों को हरा पाने में वह क्या हो गया, कामयाब हो गया। नियमित सैनिकों के अलगाव जुस्पे गैरिबाल्डी के नेतृत्व में भारी संख्या में सशस्त्र स्वयंसेवकों ने इस युद्ध में हिस्सा लिया। 1807 में वे दक्षिण इटली और दो सिसिलियों के राज्य में प्रवेश कर गए और स्पेनी शासकों को हटाने के लिए स्थानीय किसानों का समर्थन पाने में सफल रहे। अठारह सौ इकसठ में इमैनुअल द्वितीय को एकीकृत इटली का राज्य राजा घोषित किया गया, मगर इटली के अधिकांश निवासी, जिसमें निरक्षरता की दर काफ़ी ऊँची थी, मतलब जो लोग कम पढ़े लिखे थे, अनपढ़ थे, अभी भी उदारवादी राष्ट्रवादी विचारधारा से अनजान थे, मतलब वो राष्ट्रवादी विचारधारा से अनजान थे। दक्षिणी इटली में जिन आम किसानों ने गैरिबाल्डी को समर्थन दिया था, उन्होंने इटालिया के बारे में कभी सुना ही नहीं था और वे मानते थे कि ला टालिया विक्टर इमैनुअल की पत्नी थी, उनका ये मानना था, लेकिन उनको पता नहीं था। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, देखें कि पिछले पेज में हमें मानचित्र दिखाया गया था, उसके विषय में थोड़ा यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार से जर्मनी का यहाँ पर एकीकरण हुआ था, यह हम यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। जर्मनी का एकीकरण जो 1866 से 1871 के बीच हुआ था, ये देखें हम प्रसा जो 1866 से पहले था उसके बारे में देखें, जो ये कलर में दिखाई दे रहा है ये क्षेत्र आप लोगों को पूरा ये 1866 से पहले प्रसा का क्षेत्र था और कुछ हिस्सा इसका इस तरफ भी था पश्चिम की ओर, ये भी प्रसा का हिस्सा था अठारह से पहले। उसके बाद हम देखें जो ऑस्ट्रेलिया प्रसा युद्ध अठारह से पहले द्वारा विजित हुआ था। ऑस्ट्रेलिया प्रसा युद्ध में अठारह से पहले जो विजित हुआ था वो इस कलर में दिखाई दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इन क्षेत्रों को जो ये बीच बीच में छोटे छोटे क्षेत्र हैं, यह ऑस्ट्रेलिया प्रसा युद्ध अठारह से पहले जीते गए थे। ये कुछ क्षेत्र यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं। इसके साथ साथ आप लोग देखेंगे कि जर्मन महासंघ से बेदखल ऑस्ट्रेलियाई भूभाग अठारह में ये आप देख पा रहे होंगे कि जो जर्मन जर्मन महासंघ से बेदखल ऑस्ट्रेलियाई भूभाग है उसे इस तरीके से दिखाई दिया है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे निश्चित तौर पर ये ऑस्ट्रेलिया का वो भाग है जो जर्मन से ऑस्ट्रिया का ये भाग है, ऑस्ट्रेलिया नहीं। अठारह सौ सड़सठ में अलग हो गया था। उसके बाद आप फिर से देखेंगे जर्मनी महासंघ की स्थापना हेतु तो प्रसा में शामिल अठारह सौ सड़सठ में जो राज्य हैं उनके विषय में आप यहाँ पर देखेंगे, उन्हें इस रंग से दिखाया गया है। ये क्षेत्र है, कुछ क्षेत्र यहाँ पर है और कुछ क्षेत्र ये है और ये है। ये सारे क्षेत्र अठारह सौ सड़सठ में महासंघ प्रसा में शामिल हुए थे। जर्मन साम्राज्य की स्थापना हेतु दक्षिणी जर्मन राज्य प्रसा में शामिल अठारह सौ इकहत्तर में जो जर्मन राज्य है, जो दक्षिणी जर्मन राज्य था वो अठारह सौ इकहत्तर में यहाँ पर शामिल हो रहा है। आप लोग किताब की मदद भी यहाँ पर ले पाएंगे तो बेहतरीन ढंग से समझ पाएंगे। और उसके बाद जो ये कलर से अंतिम बार दिखाया गया है, फ्रांस प्रसा युद्ध में प्रसा द्वारा विजित अठारह सौ इकहत्तर के वो क्षेत्र हैं जो फ्रांस और प्रसा के युद्ध में जीते गए थे। कुछ ये इलाके और कुछ क्षेत्र इनका यहाँ भी है। इस प्रकार से आप देख पाए कि किस प्रकार से जर्मनी का एकीकरण 1866 से 1871 के बीच हुआ था। उसके आगे हम चर्चा करेंगे। उससे पहले हम यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, उसे भी देख लेते हैं कि चित्र में क्या समझाने का प्रयास किया गया है। यहाँ पर देखिए, व्यंग्य चित्र जर्मन राई रा, राइस्टैंड संसद में ऑटो वान बिस्मार्क फिंगारो से वियना पाँच मार्च 1870 का यह चित्र है। ऑटो बिस्मार्क, ऑटो वान बिस्मार्क यहाँ पर पाँच मार्क पाँच मार्च 1870 में आपके वियना में है। उसके बाद हम आगे देखें, आगे भी गतिविधि यहाँ पर दी गई है। साथ में यहाँ पर ब्रिटेन की अजीब दास्तान के विषय में दिया गया है। ब्रिटेन आप लोग जिसे जानते हैं यूनाइटेड किंगडम के नाम से। आप देख पा रहे होंगे, कुछ विद्वानों ने तर्क दिया कि राष्ट्र या राष्ट्र राज्य का मॉडल आदर्श ग्रेट ब्रिटेन ब्रिटेन के राष्ट्र राज्य का निर्माण अचानक हुआ, कोई उथल पुथल या क्रांति का परिणाम नहीं था। यह एक लंबी चलने वाली प्रक्रिया प्रक्रिया का नतीजा था। अठारहवीं सदी के पहले ब्रितानी राष्ट्र था ही नहीं। ब्रितानी द्वीप समूह में रहने वाले लोग अंग्रेज, वेल्स, स्कॉटलैंड और आयरिश की मुख्य पहचान निर्जाति थी। इन सभी जाति समूहों की अपनी सांस्कृतिक और राजनीतिक परंपराएँ थी, लेकिन जैसे जैसे आंग्ल राष्ट्र की धन दौलत, अहमियत और सत्ता में वृद्धि हुई, वह द्वीप समूह अन्य राष्ट्रों पर अपना क्या करने लगे, प्रभुत्व जमाने में सफल हुए। एक लंबे टकराव और संघर्ष के बाद आंग्ल संसद ने सोलह सौ अट्ठासी में राजतंत्र से ताकत छीन ली। संसद के माध्यम से एक राष्ट्र राज्य का निर्माण हुआ। जो ये दो तीन द्वीप समूह थे, आयरिश, स्कॉटलैंड और ब्रिटेन द्वीप समूह थे, इन्होंने सोलह सौ अट्ठासी में क्या कर लिया, राजा से अपनी ताकत, राजा की ताकत छीन ली और एक राष्ट्र राज्य का निर्माण करने के लिए सोचा, जिसके केंद्र में इंग्लैंड था। इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच act of union 1707 United Kingdom of Great Britain का गठन हुआ। प्रश्न पूछा जा सकता है कि इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच कौन से एक्ट के तहत संधि हुई, तो प्रश्न यहाँ उत्तर आप लिखेंगे के बीच union United Kingdom of Great Britain का गठन कब हुआ, 1707 में।
एक्ट ऑफ यूनियन 1707 से United Kingdom of Great Britain का गठन हुआ। United Kingdom of Great Britain का गठन एक्ट ऑफ यूनियन सत्रह सौ सात से हुआ। इससे पहले इंग्लैंड व्यवहार में स्कॉटलैंड पर अपना प्रभुत्व जमा पाया। इसके बाद ब्रितानी संसद में आंग्ल सदस्यों का दबदबा रहा। एक ब्रितानी पहचान के विकास का अर्थ यह हुआ कि स्कॉटलैंड की खास संस्कृति और राजनीतिक संस्थाओं को योजनाबद्ध तरीके से दबाया गया। स्कॉटलैंड हाइलैंड के निवासी जिन कैथोलिक कुलों ने जब अपनी आज़ादी को व्यक्त करने का प्रयास किया, उन्हें ज़बरदस्त दमन तरीके का सामना करना पड़ा। स्कॉटिश हाइलैंड के लोगों को अपनी गोलिक भाषा बोलने और अपनी राष्ट्रीय पोशाक पहनने की मनाही थी। उसमें से बहुत सारे लोगों को अपनी वतन छोड़ने पर मजबूर किया गया। उसके बाद आप आगे देखें, आयरलैंड की का भी कुछ ऐसा ही हश्र हुआ। वह देश कैथोलिक और प्रोटेस्ट धार्मिक गुटों में गहराई में बटा हुआ था। अंग्रेज़ों ने आयरलैंड में प्रोटेस्ट धर्म मानने वालों को बहुसंख्यक कैथोलिक देश पर प्रभुत्व बनाने में सहायता की। ब्रितानी प्रभाव से, प्रभाव के विरुद्ध हुए कैथोलिक विद्रोहों को निर्ममता से कुचल दिया गया। वोल्फ टॉन और उसकी यूनाइटेड आयरिशमैन सत्रह सौ अट्ठानवे की अगुवाई में हुई असफल विद्रोह के बाद 1801 में आयरलैंड को बलपूर्वक यूनाइटेड किंगडम में शामिल किया गया। प्रश्न पूछा जा सकता है कि आइसलैंड को या आयरलैंड को कब यूनाइटेड किंगडम में शामिल किया गया? यूनाइटेड किंगडम में 1801 में आयरलैंड को बलपूर्वक शामिल किया गया। एक नई ब्रितानी राष्ट्र का निर्माण किया गया जिस पर हावी आंग्ल संस्कृति का प्रचार प्रसार किया गया गया। नए ब्रिटेन के प्रतीक चिन्हों, ब्रितानी झंडा, यूनियन जैक और राष्ट्रीय गान गॉड सेव our noble king को खूब बढ़ावा दिया गया और पुराने राष्ट्र इस संघ के मातहत सहयोगी के रूप में रह गए। मतलब वो इनके सहयोगी रह गए, इनके शासन के अंदर आ गए, इनके शासन का यहाँ पर दबदबा रहा। यहाँ पर गतिविधि दी है। गैरीबाल्डी ने सार्डिनिया पीडमांट के राजा को जूते पहनाते दिखाया गया है। अब इटली के नक्शे को फिर से देखो, यह व्यंग्य चित्र क्या कहने का प्रयास कर रहा है। गैरीबाल्डी जो सार्डिनिया पीडमांट के शासक हैं।
राजा को जूते पहनते हुए दिखाया है। इटली के नक्शे में फिर से इसे समझने का प्रयास करेंगे। इससे पहले हम देखें कि इटली के एकीकरण में जो मुख्य भूमिका थी, उसे हम देखेंगे कि किस तरीके से इटली और ग्रेट ब्रिटेन का यहाँ पर मिलन हुआ था। यहाँ पर देख रहे हैं एकीकरण से पूर्व इटली राज्य अठारह सौ अट्ठावन में इस तरीके से बटा हुआ था। यहाँ पर स्विट्जरलैंड इसके ऊपरी भाग में था, लाम्बाड़ी, वेनेशिया, मेडोना, टस्कानी, मोनाको, सेवाई, इस तरीके से पेपल राज्य, मान मोरोना, इस तरीके से इटली अठारह सौ अट्ठावन से पहले बटा हुआ था। अठारह सौ उनसठ से छियासठ के बीच इसका एकीकरण हुआ। उसके साथ साथ आप देख रहे हैं एकीकरण के बाद इटली नए नक्शों में दिखाया गया है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे किस क्षेत्र को किस समय जीता था। अठारह सौ उनसठ से छियासठ के बीच ये क्षेत्र जीते गए थे। यहाँ पर आप देख पाएँगे अपने किताब में तो देखेंगे कि कौन से क्षेत्र को किस वर्ष यहाँ पर इटली महासंघ में मिलाया गया था, इटली के एकीकरण में मिलाया गया था। एक नया शब्द आया था निर्जाति, मतलब एक साझा नस्ली जनजाति या सांस्कृतिक उद्गम अथवा पृष्ठभूमि जिसे कोई समुदाय अपनी पहचान मानता है। उसके बाद हम आगे चर्चा करेंगे राष्ट्र की दृश्य कल्पना। राष्ट्र की दृश्य कल्पना क्या होती है? किसी शासक को एक चित्र या मूर्ति के रूप में व्यक्त करना आसान है, किंतु एक राष्ट्र को चेहरा कैसे दिखाया जा सकता है? एक व्यक्ति का चित्र या एक राजा का या किसी एक सैनिक का चित्र तो बनाया जा सकता है, लेकिन जब बात आए एक राष्ट्र के चित्र बनाने की तो वह काफ़ी कठिन होता है। अठारहवीं और उन्नीसवीं सदी के कलाकारों ने राष्ट्र का मानवीकरण करके इस प्रश्न को हल किया। जो अठारहवीं और उन्नीसवीं सदी के चित्रकार थे उन्होंने राष्ट्र का चित्र बनाने का प्रयास किया और राष्ट्र का चित्र बनाया। दूसरे शब्दों में उन्होंने एक देश को कुछ यूँ चित्रित किया कि जैसे वह कोई व्यक्ति हो। उस पर राष्ट्रों, उस समय राष्ट्रों को नारी भेष में प्रस्तुत किया जाता था। प्रश्न पूछा जा सकता है कि अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में किसी राष्ट्र को किस रूप में परिभाषित किया जाता था या किसके भेष में परिभाषित किया जाता था? राष्ट्र के भेष में परिभाषित किया जाता था। राष्ट्र को व्यक्ति की जमा पहनाते हुए जिस नारी रूप में चुना गया वह असल जीवन में कोई खास महिला नहीं थी, या तो वह राष्ट्र के अमूर्त विचार को ठोस रूप प्रदान करने का प्रयास था या नहीं नारी की छवि राष्ट्र के रूपक बन गई।
यहाँ पर देख रहे हैं कि आप लोग नारी के रूप में राष्ट्र को प्रस्तुत करने लग गए। चित्रकार जो थे, आपको याद होगा कि फ्रांसीसी क्रांति के दौरान कलाकारों ने स्वतंत्रता, न्याय, गणतंत्र जैसे विचारों को व्यक्त करने के लिए नारी रूपक नारी रूपक का प्रयोग किया। प्रश्न ये भी पूछा जाता है, स्वतंत्रता, न्याय और गणतंत्र की भावना का विचार कहाँ से सबसे पहले आया? तो यह फ्रांस के क्रांति से आया। इन आदर्शों को विशेष वस्तुओं या प्रतीकों से व्यक्त किया गया, जैसे कि आपको याद होगा स्वतंत्रता का प्रतीक लाल टोपी या टूटी जंजीर है और इंसाफ को आमतौर पर ऐसी महिला के प्रतीकात्मक रूप में व्यक्त किया गया जिसकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है और वह तराजू लिए हुए है। यहाँ पर निश्चित तौर पर आप लोगों को ये याद रखना होगा कि जो स्वतंत्रता का प्रतीक है वह क्या है। प्रश्न पूछा जा सकता है, स्वतंत्रता का प्रतीक लाल टोपी या टूटी जंजीर। इंसाफ अगर किसी को चाहिए तो उसके आंखों पर पट्टी बंधी हुई थी कि मतलब जिसकी आंखों में पट्टी बंधी है और हाथ में तराजू है, प्रतीक के रूप में, इंसाफ के प्रतीक के रूप में महिला को दिखाने का प्रयास किया। इसी प्रकार के नारी रूपकों का आविष्कार कलाकारों ने उन्नीसवीं सदी में किया। फ्रांस में उसे लोकप्रिय ईसाई नाम मारियान दिया गया, जिसने जनराष्ट्र के विचार को रेखांकित किया। उसके चिन्ह भी स्वतंत्रता और गणतंत्र थे। लाल टोपी, तिरंगा और कलगी मरियान की प्रतिमाएं सार्वजनिक चौकों पर लगाई गई ताकि जनता को जन एकता के राष्ट्रीय प्रतीक की याद आती रहे और लोग तामाद्य स्थापित कर सके। मारियान की छवि सिक्कों और डाक टिकटों पर भी अंकित की गई। इसी तरह जर्मोनिया जर्मन राष्ट्र का रूपक बन गई। प्रश्न पूछा जा सकता है कि जर्मन राष्ट्र का रूपक कौन बनी? जर्मोनिया बनी। चाक्षुक अभिव्यक्तियों में जर्मोनिया बलूत वृक्ष के पत्तों पर मुकुट पहनती है, क्योंकि जर्मन बलूत वीरता का प्रतीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे किस तरीके से यहाँ पर जर्मोनिया का चित्र बनाया गया है। चित्रकार फिलिप वेट ने 1848 में जर्मोनिया के इस चित्र को सूखी झंडे पर बनाया, चूँकि इसे सेंट पॉल चर्च की छत पर लटकाना था और जहां मार्च 1848 में फ्रैंकफर्ट संसद बुलाई गई थी। उसके साथ साथ आप लोग यहाँ पर भी एक चित्र देख पा रहे होंगे। 1850 का यह चित्र है और जो डाक टिकट पर बना हुआ है, मेरियान की ये तस्वीर बनाई गई है जो फ्रांसीसी गणराज्य का प्रतिनिधित्व करती है। जर्मोनिया जर्मनी की और मारियान किसकी प्रतीकात्मक तस्वीर थी? फ्रांस के राष्ट्रीय राज्य की प्रतीक चित्र थी मारियान। उसके बाद आगे बढ़े हम देखें कि नए शब्द रूपक यहाँ पर आया है। रूपक जब किसी अमूर्त विचार जैसे लालच, ईर्ष्या, स्वतंत्रता, मुक्ति को किसी व्यक्ति या किसी चीज़ों के ज़रिए इंगित किया जाता है। एक रूका रूप रूपा रू रूपाक रूपाक रूपात्मक कहानी के दो अर्थ होते हैं, एक शाब्दिक और एक प्रतीक प्रतीकात्मक अर्थ होते हैं। ये यहाँ पर समझाने का प्रयास किया गया है। उसके बाद हम आगे बढ़ें, आगे चर्चा करते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर प्रतीकों का अर्थ है। आप देख सकते हैं, इसको आप लिख सकते हैं क्योंकि आठ दस वालों से निश्चित तौर पर कभी वन लाइनर के रूप में पूछा जा सकता है। टूटी हुई बेड़ियाँ आज़ादी मिलना है। बाद छाप कवच जर्मन साम्राज्य का प्रतीक शक्ति है। बलूत पत्तियों का मुकुट बहादुरी का प्रतीक है। तलवार मुकाबले की तैयारी है। तलवार पर लिपटी जैतून की डाली शांति की चाह है। काला लाल और सुनहरा तिरंगा अठारह सौ अड़तालीस में राष्ट्रवादियों और उदारवादियों का झंडा, जिसे जर्मन राष्ट्रों के ड्यूक ने प्रतिबंधित घोषित कर दिया। उसके बाद है उगते सूर्य की किरणें एक नए युग का सूत्रपात है। उसके बाद हम देखें कि गतिविधि दिए गए चार्ट की सहायता से वेल जर्मनियन के गुणों को पहचानें और तस्वीर के प्रतीकात्मक अर्थ की व्याख्या करें, कह रहा है जो चित्र दिया गया है। 1836 में एक पुरानी रूपात्मक तस्वीर को बेइत के काइजर के मुकुट को उस जगह चित्रित किया गया जहां अब उन्होंने टूटी हुई बेड़ियाँ दिखाई हैं। इस बदलाव का महत्व स्पष्ट करें। इन सब चीज़ों का अर्थ यहाँ पर अभी बताया गया ऊपर। और ये है द फालेन जर्मोनिया, हताश जर्मोनिया जूसियस ह्यूनर 1850 के दशक में है कि किस तरीके से एक राष्ट्र की गति हुई है, मतलब जर्मनी किस तरीके से हताश है, ये यहाँ पर समझाने का प्रयास किया गया है। उसके बाद बताइए कि चित्र एक दशमलव आठ में आपको क्या दिखाई पड़ रहा है। राष्ट्र के इस रूपात्मक चित्रण में ह्यूबनर किन ऐतिहासिक घटनाओं के ओर संकेत कर रहा है। उसके बाद आगे हम देखें यहाँ पर जिस तरीके से।
लड़ाई के लिए तैयार है। जर्मोनिया गार्डिंग the Rhine, Rhine नदी पर पहरा देती जर्मोनिया है। 1860 में चित्रकार लॉरेंज क्ला, क्लाइमेन ने यह चित्र बनाने का काम सौंपा गया और जर्मोनिया की तलवार पर खुदा हुआ है। जर्मन तलवार जब जर्मन राइन की रक्षा करती है, जर्मन तलवार क्या करती है? जर्मन राइन की रक्षा करती हुई है, करती है। किस तरीके से चित्र यहाँ पर अब दिखाया गया है कि एक राष्ट्र किस तरीके से खड़ा है और वह किस तरीके से अपने आप की सुरक्षा कर सकता है, ये यहाँ पर समझाने का प्रयास किया गया था। उसके बाद देखें राष्ट्रवाद और साम्राज्यवाद। राष्ट्रवाद क्या होता है और साम्राज्यवाद क्या है, ये यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। उन्नीसवीं सदी के अंतिम चौथाई तक राष्ट्रवाद का वह आदर्शवादी उदारवादी जनतांत्रिक स्वभाव नहीं रहा जो सदी के प्रथम भाग में था। उन्नीसवीं सदी के अंतिम या नहीं चौथाई भाग में या नहीं 1875 में आदर्शवादी जो उदारवादी जनतांत्रिक स्वभाव नहीं रहा जो उनका स्वभाव पहले था, अब राष्ट्रवादी सीमित लक्ष्यों वाले संकीर्ण सिद्धांत बन गया। इसी बीच के दौर में राष्ट्रवादी समूह एक दूसरे के प्रति अनुदार होते गए, मतलब एक दूसरे का आदर नहीं करते थे और लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहते थे। साथ ही प्रमुख यूरोपीय शक्तियों ने भी अपने साम्राज्यवादी उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अधीन लोगों को राष्ट्रवादी आकांक्षाओं का इस्तेमाल किया। मतलब जो राजाएँ थे उन्होंने भी अब लोगों की भावनाओं को समझते हुए राष्ट्रवादी विचार फैलाना शुरू किया। अठारह सौ इकहत्तर के बाद यूरोप में गंभीर राष्ट्रवादी तनाव का स्रोत बाल्कन क्षेत्र था। प्रश्न पूछा जा सकता है कि अठारह सौ इकहत्तर में यूरोप में गंभीर राष्ट्रवादी तनाव का स्रोत क्या था? बाल्कन क्षेत्र था। बाल्कन युद्ध हुए हैं, काफ़ी बार प्रश्न पूछे जाते हैं। इस क्षेत्र में भौगोलिक और जाति विभिन्नताएं थी। इसमें आधुनिक रोमानिया, बुल्गारिया, अल्बेनिया, यूनान, मैसिडोनिया, क्रोएशिया, बोस्निया, हर्जे हर्जेगोविना, स्लोवाकिया, सर्बिया और मांट मांटेनिग्रो शामिल थे। क्षेत्र के निवासियों का आमतौर पर स्लाव पुकारा जाता था। ये सारे क्षेत्र के लोग क्या कहलाते थे? स्लाव कहलाते थे। बाल्कन क्षेत्र का एक बड़ा हिस्सा ऑटोमन साम्राज्य के नियंत्रण में था। बाल्कन क्षेत्र में रोमानी राष्ट्रवाद के विचारों को फैलाने के लिए ऑटोमन साम्राज्य के विघटन से स्थिति काफ़ी विस्फोटक हो गई। उन्नीसवीं सदी में ऑटोमन साम्राज्य के आधुनिकीकरण और आंतरिक सुधारों के जरिए मजबूत बनना चाहा, किंतु इसके बहुत से क्या हुए, बहुत कम सफलता इसमें मिली। एक के बाद एक उसके अधीन यूरोपीय राष्ट्रीयताएं उसके चंगुल से निकलकर स्वतंत्रता की घोषणा करने लगी। बाल्कन लोगों ने आज़ादी या राजनीतिक अधिकारों के अपने दावों का राष्ट्रीयता का आधार माना। उन्होंने इतिहास का इस्तेमाल यह साबित करने के लिए किया कि वे कभी स्वतंत्र थे, किंतु तत्पश्चात विदेशी शक्तियों ने उन्हें अधीन कर लिया। अतः बाल्कन क्षेत्र के विद्रोही राष्ट्रों, राष्ट्रीय समूह ने अपने संघर्षों को लंबे समय के लिए खाई आज़ादी, खोई आज़ादी को वापस पाने के लिए रूप में देखा। जो बाल्कन प्रदेशों के लोग थे उन्होंने देखा कि हम कभी स्वतंत्र थे लेकिन आज पराधीन हैं, किसी के अधीन हैं, और उन्होंने एक लंबे समय तक संघर्ष किया अपनी स्वतंत्रता के लिए। जैसे जैसे भिन्न स्लाव राष्ट्रीय समूह ने अपनी पहचान और स्वतंत्रता की परिभाषा तय करने की कोशिश की, बाल्कन क्षेत्र गहरे टकराव का क्षेत्र बन गया। बाल्कन राज्य एक दूसरे से भारी ईर्ष्या करते थे और हर एक राज्य अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा इलाका हथियाने की उम्मीद रखता था। परिस्थितियों और आर्थिक जटिल परिस्थितियाँ और अधिक जटिल होने लग गई, क्योंकि बाल्कन क्षेत्र में बड़ी शक्तियों के बीच प्रतिस्पर्धा होने लग गई। इस समय यूरोपीय शक्तियों के बीच व्यापार, उपनिवेश के साथ नौसैनिक और सैन्य ताकतों के लिए भी गहरी प्रतिस्पर्धा थी। जिस तरह बाल्कन समस्या आगे बढ़ी, उससे यह प्रतिस्पर्धा खुल कर सामने आई। रूस है, जर्मनी है, इंग्लैंड है, ऑस्ट्रिया है, हंगरी है कि हर ताकत बाल्कन पर अन्य शक्तियों की पकड़ को कमज़ोर करके क्षेत्र में अपने प्रभाव को बढ़ाना चाहती थी। ये सारे देश क्या थे कि कभी किसी के साथ लगे, कभी किसी के साथ, और एक देश दूसरे क्षेत्र को अपने अधिकार में लेना चाहते थे और दूसरे देश को कमज़ोर करने के लिए मौका ढूंढते थे बाल्कन क्षेत्र में। इससे इस इलाके में कई युद्ध हुए और अंततः प्रथम विश्व युद्ध हुआ। इन क्षेत्रों में जो युद्ध हुए उसने प्रथम विश्व युद्ध की पटकथा यहाँ पर लिख दी और यहाँ पर चित्र दिया गया है। आप देख पा रहे होंगे कि ब्रिटिश साम्राज्य का यशगान करता एक मानचित्र है। इसके विषय में फिर जानेंगे। थोड़ा सा बाल्कन युद्धों के विषय में है। साम्राज्यवाद से जुड़कर राष्ट्रवाद 1914 में यूरोप को महाविपदा की ओर ले गया, लेकिन इस बीच विश्व के अनेक देश जिनका 19वीं सदी में यूरोपीय शक्तियों ने औपनिवेशीकरण किया था, साम्राज्यवादी प्रभुत्व का विरोध करने लग गए। हर तरफ जो साम्राज्य विरोधी आंदोलन विकसित हुए इस अर्थ में राष्ट्रवादी थे और वे सभी स्वतंत्र राष्ट्र राज्य का निर्माण करने के लिए संघर्ष कर रहे थे। वे सभी समूह राष्ट्रीय एकता की भावना से प्रेरित थे जो साम्राज्यवाद विरोध की प्रक्रिया में उभरी। राष्ट्रवाद के यूरोपीय विचार कहीं और नहीं दोहराए गए, क्योंकि हर जगह लोगों ने अपनी तरह का विशिष्ट राष्ट्रवाद विकसित हो गया था। मगर यह विचार कि समाजों का राष्ट्र राज्यों में गठित किया जाना चाहिए अब स्वाभाविक और सार्वभौम मान लिया गया। इस तरीके से यूरोप में जो साम्राज्यवाद था उसका उदय हुआ। ये यहाँ पर हम थोड़ा समझने की कोशिश की और यहाँ पर हम चित्र के साथ ही हमारा ये पाठ पूरा हो जाएगा और अभ्यास प्रश्नों पर हम जल्द ही इसकी चर्चा करेंगे। आप देख पा रहे होंगे चित्र में कि सबसे ऊपर फरिश्ते स्वतंत्रता का बैनर थामे हुए हैं। सबसे ऊपर जो दिखाई दे रहा है आप लोगों को, ये फरिश्ते हैं जो स्वतंत्रता का बैनर थामे हुए हैं। और साथ ही साथ उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर दिखाया गया है कि अग्रभाग में ब्रिटिश राष्ट्र का प्रतीक ब्रिटानिया विजय भाव के साथ भूमंडल के ऊपर बैठा हुआ है। जो सबसे आगे हैं, यहाँ पर दिखाया गया है कि किस तरीके से आगे वह बैठा गया है और विजय का वहाँ पर उल्लास मनाया जा रहा है। उपनिवेश को शेर, हाथी, वन आदिम समुदायों की छवियों के ज़रिए दर्शाया गया है। जो ये जानवर हैं, शेर है, बाघ है, हिरन है, ये सब इनके उपनिवेश हैं। इसके ज़रिए इनको दिखाया गया है। प्रभुत्व को ब्रिटिश राष्ट्रीय गौरव का विषय बताया गया है। इसको क्या बताया गया है? ब्रिटिश राष्ट्र का जो अनेक राष्ट्रों में उपनिवेशिक राज्य हुआ करते थे, उसे गौरवपूर्ण दिखाने का प्रयास यहाँ पर किया गया है। ये थी कक्षा दस पाठ एक इतिहास का जो यूरोप में साम्राज्यवाद का उदय हुआ था, उसके विषय में चर्चा। आशा करता हूँ कि आप लोगों के विचार में ये चर्चाएँ समझ में आएँगी और जल्द ही हम इसके अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तब तक आप हमारे साथ यूँ ही बने रहिए, स्वस्थ रहे, मस्त रहे, पढ़ाई में व्यस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।